हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ एक क्वेश्चन applicationoftrignometry का शेयर कर रही हूँ। इसके अंदर बोला गया है एक top B के एक AB tower है, इसके top B से point X पर angle of elevation 60 degree बना है। एक पॉइंट Y है जो 40 मीटर वर्टिकली अबव X है, उस पर angle of elevation 45 degree बना है। हाइट ऑफ the tower हमें फाइंड आउट करनी है। जैसा कि इसकी ये फिगर बनी है, AB एक टॉवर है, इसके पॉइंट B से X पर एलिवेशन बना है और यहाँ पे 40 मीटर बॉय एक खड़ा है, उसके यहाँ से इसी सेम पॉइंट पर 45 डिग्री का angle of elevation बना है। हमें height of the tower find out करनी है। ये 40 है तो ये इतना भी 40 होगा। पहले मैंने ट्रायंगल BYCB ले लिया है, BC upon में YC 1045 होता है, तो BC YC के बराबर आ गया। YC मैंने X select किया है तो BC भी कितना हो गया X। अब ट्रायंगल मैंने AXB लिया है, AB upon में AX is equals to 1060, तो AB कितना आ गया x plus 40 and AX कितना है हमारा YC के बराबर है और YC कितना है हमारा x। 1060 की वैल्यू √3 पुट आउट कर दी मैंने, इधर क्रॉस मल्टीप्लाई किया, x plus 40 is equals to √3x, x plus का था इधर जाके माइनस का हो गया, x common ले लिया √3 माइनस 1, तो 40 अपॉन में √3 माइनस 1 आ गया। √3 डिनोमिनेटर में नहीं छोड़ते तो हमने रैशनलाइज कर लिया इसका √3 प्लस 1 अपॉन में √3 प्लस 1। ये हो गया a square minus b square, √3 minus √3 का स्क्वायर माइनस 1 का स्क्वायर, तो 3 माइनस 1 2 आ गया, कट गया, 20 √3 प्लस 1 आ गया। इस क्वेश्चन के अंदर हमें √3 की वैल्यू दे रखी है, अगर √3 की वैल्यू नहीं दे रखी तो हम इसको यहीं पर ही छोड़ देते and height of the tower निकाल देते, बट √3 की वैल्यू हमें दे रखी है तो मैंने √3 की वैल्यू पुट आउट करी, 1.73 प्लस करा 2.73 आ गया, 20 से मल्टीप्लाई करके 54.60 मीटर आ गया। क्योंकि हमें height of the tower find out करने के लिए किया है तो हाइट ऑफ the tower क्या है हमारी AB, AB यानी x plus 40, x की वैल्यू कितनी निकली 54.60 प्लस में 40 कर दिया, यानी 94.60 हमारी हाइट ऑफ the tower निकल गई।